हेलो फ्रेंड्स, क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि कस्टमर दो केक बनवाते हैं और एक केक ले जाना चाहते हैं और दूसरा नहीं ले जाना चाहते हैं? ये साढ़े सात सौ ग्राम का chocolate cake मुझे बनाना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे स्पंज तैयार किया है। साढ़े पाँच इंच के केक टिन में मैंने इसे बेक किया है और इसे मैं चार लेयर में कट करूँगी और जैसे कि हमेशा chocolate cake बनाती हूँ उसी तरीके से पानी से सोक करूँगी। वनीला क्रीम मैंने तैयार करके रखा है, उसमें मैं गनाश को मिक्स करूँगी। गनाश कैसे बनाते हैं इसकी बहुत सारी वीडियो मेरे चैनल पे है। मैं हमेशा ट्रोपोलाइट के ट्रफलाइट से गनाश तैयार करती हूँ। पिछली वीडियो में भी मैंने इसको दिखाया था कि कैसे तैयार करेंगे, तो उसी का मैंने यहाँ पे बचा कर रखा था और गनाश को मैं यूज़ करूँगी। आजकल ऐसा मुझे ऑर्डर आता है कि एक ही लोग हाफ़ हाफ़ के जी के दो केक के ऑर्डर देते हैं। कभी वन के जी हाफ़ के जी का ऑर्डर आता है कि एक रात में बारह बजे के समय लोग काटते हैं, एक दूसरे दिन पार्टी में काटते हैं। तो इस तरीके के ऑर्डर मेरे पास बहुत सारे आते हैं। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आज भी मेरे पास दो केक का ऑर्डर आया था। पहले मेरे पास एक केक का ऑर्डर आया कि मुझे दो दिन के बाद चाहिए, तो मैंने जो केक पहले इससे शेयर किया है आपसे, वो मैंने उस चीज़ के लिए बनाया कि हाँ ठीक है, दो दिन बाद मैं ये दे दूँगी। फिर अचानक दूसरे दिन ही शाम को कस्टमर ने बताया कि आ, क्या आप ये डिज़ाइन जो इस वीडियो में आप देख रहे हैं अभी, ये डिज़ाइन मैंने पहले बनाया क्योंकि ये उनका पहला ऑर्डर था। उसके बाद जो मैं अभी बना रही हूँ डिज़ाइन, उसका स्क्रीनशॉट भेजकर उन्होंने कहा कि क्या आप इस तरीके का केक बना सकती हैं। मैंने कहा बिल्कुल बना सकती हूँ। तो उन्होंने कहा कि मुझे ये तीसरे दिन केक चाहिए। तो मुझे ये समझ में आया कि अच्छा, एक दिन पहले रात में जो कटता है उसके लिए उन्होंने ट्रफल केक मांगा और ये केक chocolate cake जो नेक्स्ट डे कटेगा इसलिए मांगा। तो मैंने कंफर्म नहीं किया क्योंकि उन्होंने इस तरीके से नहीं बोला कि ये केक नहीं चाहिए, दूसरा केक जो मैं अभी दे रहा हूँ टेडी बियर का वो केक चाहिए। तो मुझे ये लगा हर बार की तरह कि हाँ एक, एक पहले देना है और दूसरा जो केक है नेक्स्ट डे देना है। तो मैंने केक तैयार कर लिया और वो ट्रफल केक जो था उसको तैयार करने के बाद जब मैंने कस्टमर को कॉल किया तो उन्होंने कहा कि मैंने वो केक नहीं बोला था, वो केक मुझे अब नहीं चाहिए और मुझे टेडी बियर वाला ही चाहिए। फिर उन्होंने कहा, मैंने उनकी बात पे कहा कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, आपने पहले ये ऑर्डर दिया था, आप इस ऑर्डर को अगर कैंसिल करते तब आपको ये केक मैं नहीं देती, वो मेरी गलती होती, लेकिन आपने ऑर्डर कैंसिल नहीं किया। तो उन्होंने कहा आप व्हाट्सएप चेक कर सकती हैं, मैंने बोला था। मैंने कहा कि नहीं, आप व्हाट्सएप चेक कीजिए, आप व्हाट्सएप पे कोई मैसेज आपने नहीं किया इस तरीके का कि ऑर्डर कैंसिल है। तो उन्होंने अपनी बात को मानी कि हाँ मैंने कैंसिल नहीं किया और कस्टमर अच्छे थे, इसलिए उन्होंने उस ऑर्डर को भी लिया और इस ऑर्डर को भी लिया। तो अगर आप किसी से इस तरीके से डील करते हैं और आपके पास भी ये सिचुएशन आता है कि दो Cake का ऑर्डर है और कस्टमर एक Cake नहीं चाह रहे हों और गलती से उन्होंने ऑर्डर कर दिया है, तो इस स्थिति में आप बोल सकते हैं कि आप अगर कस्टमर ने ऑर्डर कैंसिल किया तब तो आप नहीं बनाएंगे, लेकिन अगर कस्टमर ने ऑर्डर कैंसिल नहीं किया और आपको वो बनाने के बाद मना कर रहे हैं तो आप इस सिचुएशन को मेरी तरह ही हैंडल कर सकते हैं। अगर इस तरीके के अच्छे कस्टमर आपको भी मिले तो आप भी इस सिचुएशन को संभाल सकते हैं और अपना लॉस होने से बचा सकती हैं। तो अगर इस तरीके का आपके साथ सिचुएशन आएगा तो आप हैंडल कर सकते हैं, क्योंकि होम बेकर के लाइफ में, होम बेकर के इस काम के अंदर इस तरीके का सिचुएशन आ सकता है। तो कोई भी चीज़ अगर आप करते हैं, आप सीधा सीधा व्हाट्सएप पे आप उनका मैसेज ज़रूर करें और क्या चाहिए, कितने केजी का चाहिए, कौन सा नाम लिख कर चाहिए, नाम का जो स्पेलिंग होता है वो भी आप जानते हुए भी आप उनसे मांगे कि हाँ किस तरीके से कौन सा स्पेलिंग लिखना है, क्योंकि मेरे साथ ये भी हो चुका है कि नहीं इस तरीके से नहीं लिखना, उस तरीके से लिखना है। तो मैंने व्हाट्सएप में उनका मैसेज रिपीट करके दिखाया कि देखिए आपने इस तरीके का भेजा था, तो उन्होंने गलती मानी। तो इस सब सिचुएशन से बचने के लिए आप हमेशा मैसेज में ये सब लिख कर मांगे ताकि आपको इस सिचुएशन में ना पड़ना पड़े और आपकी कोई गलती नहीं हो, क्योंकि दोबारा Cake बनाना या फिर उसमें और कुछ डिज़ाइन देना या मॉडिफिकेशन करना थोड़ा टफ हो जाता है, क्योंकि क्रीम का Cake होता है और क्रीम के Cake में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है बाद में कुछ भी इधर उधर करने में। तो आप इस सिचुएशन से बचिए और जो भी मैसेज है व्हाट्सएप पे कीजिए ताकि आप उनको मैसेज दिखा पाएँ और आप भी उस मैसेज को एक दो बार समझ पाएँ कि हाँ ये कस्टमर ने मांगा है और इस तरीके से मुझे बना के देना है। खैर कस्टमर की समझदारी और मेरे सूझबूझ के कारण दोनों Cake मेरे सेल हुए, इसलिए मैं काफ़ी खुश हूँ।